जय बिहार दोस्तों, आज के वीडियो में हम लोग कवर करेंगे 2 अप्रैल 2022 के महत्वपूर्ण Bihar Current Affairs. तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहला सवाल है, बोर्ड है बिहार के बाहर काम करने वाले प्रवासी मजदूरों की पहचान करने के लिए बिहार सरकार का कौन सा विभाग विशेष सॉफ्टवेयर तैयार करेगा? तो देखिए, बाहर जो भी लोग रहते हैं, यानी बिहार से के रहने वाले लोग हैं, अन्य राज्य में जाके वहां पे काम करते हैं, उनको डाटा तैयार करने के लिए, जैसे उनका नाम क्या है, उनका पता क्या है, उनका मोबाइल नंबर क्या है, तो ऐसा क्या है, ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, श्रम संसाधन विभाग के द्वारा ऐसा सॉफ्टवेयर तैयार किया जा रहा है। क्योंकि देखे होंगे जब कोरोना काल था उस समय लगभग 20 लाख लोग जो थे अन्य राज्य में रहने वाले, बिहार से बाहर वाले लोग, यानी कि बिहार के लोग थे और बाहर जाके रह रहे थे, वो बिहार में लौटे थे, तो ऐसा आंकड़ा भी आया था। उसी को ध्यान में रखते हुए ऐसा सॉफ्टवेयर विकास किया जा रहा है ताकि सभी मजदूरों का जो है डाटाबेस तैयार है। तो श्रम संसाधन विभाग के मंत्री अगर आपसे पूछे तो जीवेश कुमार हो जाएंगे, जीवेश कुमार। और इसमें और है ऑप्शन नंबर बी में दिया हुआ है स्वास्थ्य विभाग, तो स्वास्थ्य विभाग के मंत्री अगर आपसे पूछ दे कौन है तो मंगल पांडे हो जाएंगे। ये सब आप लोगों से कभी-कभी बिहार के कैबिनेट से भी सवाल आता है। वित्त एवं वाणिज्य कर विभाग के मंत्री तारकिशोर प्रसाद हैं, तारकिशोर प्रसाद जो कि वर्तमान में बिहार के उप मुख्यमंत्री भी हैं। और बिहार के उप मुख्यमंत्री डिप्टी सीएम दो लोग हैं, एक तो तारकिशोर प्रसाद हो जाएंगे और एक और का नाम क्या है, रेणु देवी। अगला है ऊर्जा विभाग, तो ऊर्जा विभाग के मंत्री अगर बोल दे तो विजेंद्र प्रसाद यादव हो जाएंगे, विजेंद्र प्रसाद यादव। और आप लोगों को एक और चीज बता दूं कि देखिए, ऊर्जा विभाग जो बिहार सरकार का है, उन्होंने ये कहा है कि हम सस्ता बिजली मुहैया कराएंगे, यानी किसानों को सस्ता बिजली देने के लिए बात की है। इसके लिए ऊर्जा विभाग के द्वारा 6,578 करोड़ रुपए की मंजूरी भी दिया गया है। ये भी सवाल पूछेगा कि बताइए कौन सा विभाग है जो कि 6,578 करोड़ रुपए की मंजूरी हाल ही में दिया है किसानों को सस्ते बिजली देने के लिए, तो ऊर्जा विभाग हो जाएगा। ये पूरा का पूरा वीडियो Bihar Current Affairs से रिलेटेड रहेगा। अगला सवाल है, आईआईटी पटना को बिहार के स्मार्ट सिटी के रेस में चुने गए 4 शहरों को मूल्यांकन से लेकर निर्माण की गुणवत्ता देखने की जिम्मेवारी मिली है। यानी कि जो आईआईटी पटना है वो देख रेख करेगा कि क्या जो जो स्मार्ट सिटी के लिए चुना गया है बिहार के, क्या वहां पे अच्छी काम हो रहा है कि नहीं हो रहा है, तो उसके लिए आईआईटी पटना को तो चुना गया है। अब सवाल बोल रहा है बिहार का पहला स्मार्ट सिटी शहर किसे चुना गया था, पहला स्मार्ट सिटी शहर, तो इसका राइट आंसर भागलपुर हो जाएगा। अब आएगा कि ठीक है, बिहार का पहला स्मार्ट सिटी तो ये था, भागलपुर था, जिसको सिल्क सिटी ऑफ इंडिया के नाम से जाना जाता है। सिल्क सिटी ऑफ इंडिया के नाम से भागलपुर को जाना जाता है। मुजफ्फरपुर को लीची का शहर कहा जाता है। कभी-कभी ये भी सवाल आप लोगों से पूछ सकता है। बिहार शरीफ जो कि नालंदा जिला का मुख्यालय है, जैसे बिहार के आठ ऐसे जिला हैं जिसका मुख्यालय अलग अलग जगह पे होता है, जैसे भोजपुर जिला का आरा होता है और फिर आपका नालंदा का बिहार शरीफ होता है, पूर्वी चंपारण का अलग हो जाएगा, पश्चिमी चंपारण के अलग जगह मुख्यालय होता है, वो भी हम वीडियो में आप लोग को खबर करा देंगे। उसके लिए आप लोग को बिहार जी के रात्रि के आठ बजे आता है वो सेशन को जरूर देखें। अब देखिए भागलपुर को तो पहला स्मार्ट सिटी चुना गया, तो कब चुना गया ये भी तो सवाल आ सकता है। तो 2016 में चुना गया था इसको। और पटना जो है ना, पटना और मुजफ्फरपुर को दोनों को 2017 में चुना गया था, तो ये भी याद रखना है। और बिहार शरीफ को कब चुना गया था, तो ये 2018 जो था ना, उसके जो अंतिम अंतिम मने करने का मतलब दिसंबर माह में इसको लगभग में चुना गया था। तो पटना और मुजफ्फरपुर को 2017 में चुना गया स्मार्ट सिटी के लिए, भागलपुर को 2016 में और बिहार शरीफ को 2018 में चुना गया था अंतिम महीना में। अगला सवाल है, पटना एयरपोर्ट पर मरीज और बुजुर्ग यात्रियों की सुविधा के लिए एक महत्वपूर्ण उपकरण की शुरुआत किया गया है, इसका नाम क्या है? तो देखिए जो भी देखे होंगे एयरपोर्ट पर जब फ्लाइट पकड़ना होता है तो फिर सीढ़ी के माध्यम से उस पर चढ़ना होता है, तो उसमें परेशानी बहुत सारे बुजुर्ग को, कोई मरीज है, कोई दिव्यांग है, उसको देखने को मिलता है। उसके लिए एक महत्वपूर्ण उपकरण सुविधा देने के लिए पटना एयरपोर्ट पर शुरू किया गया है, इसका नाम है एम्बू लिफ्ट है। अब बात करें कि अगर मान लीजिए कोई दिव्यांग है, कोई अगर मान लिया जाए कोई दिव्यांग है या कोई बुजुर्ग है, अगर उसको अगर उसका उपयोग करना है एम्बू लिफ्ट का, तो उसके लिए सौ रुपया पे करना होगा, सौ रुपया चार्ज भी रखा गया है। तो ऑप्शन नंबर ए यहाँ पे राइट हो जाएगा। बिहार हिंदी साहित्य सम्मेलन का इकतालीसवां महाधिवेशन कहाँ आयोजित किया गया? बिहार हिंदी साहित्य सम्मेलन का इकतालीसवां महाधिवेशन पूछ रहा है, तो इसका सही आंसर पटना हो जाएगा। ये इसलिए महत्वपूर्ण सवाल होता है क्योंकि यहाँ पे पटना उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश भी यहाँ पे उपस्थित हुए थे। तो आप लोगों से मेरा सवाल है कि बताइएगा कि पटना उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश वर्तमान में कौन है। इसका आंसर आप लोग को कमेंट सेक्शन में करना है, कमेंट सेक्शन में आप लोगों को बताना है। और इसके अलावा यहाँ पे पटना उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश तो पहुंचे ही, इसके अलावा वेद प्रताप वैदिक, एक बहुत सीनियर जो बोल सकते हैं ना, वेद वेद प्रकाश वैदिक भी यहाँ पे पहुंचे थे, जो कि वरिष्ठ पत्रकार और साथ में साहित्यकार भी हैं। उन्होंने भी यहाँ पे दस्तक दिया था, इसलिए यह सवाल महत्वपूर्ण हो जाता है। अगला सवाल है कि माँ आशापुरी मंदिर बिहार के किस जिला में है जहां नवरात्रि के समय महिलाओं के एंट्री पर बैन होता है? देखिए अभी 2022 में जब ये वीडियो रिकॉर्ड कर रहे हैं तो 2022 में 2 अप्रैल को नवरात्रि शुरू हो गया है, चैत्र नवरात्रि, तो ये 10 दिनों तक चलेगा। तो महिला ऐसे तो आमतौर पे इस मंदिर में महिलाओं के जाने के लिए बैन नहीं लगा हुआ है, मगर बोला जाता है नवरात्रि के समय में यहाँ पे महिला को एंट्री पर बैन होता है, इसलिए क्योंकि इस समय यहाँ पे तांत्रिक विधि से यहाँ पे पूजा होता है। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, नालंदा। नालंदा में धोसरावा गांव में यह स्थित है, धोसरावा।
देखिए इस पिक्चर के माध्यम से आप देख सकते हैं यहाँ पे माँ आशापुरी मंदिर जो है ना वो नालंदा में स्थित है। अब देखिए स्थानीय लोगों का कहना है कि ये जो मंदिर है लगभग में साढ़े तीन सौ साल पहले यहाँ पे माता जो थे यहाँ पे प्रतिमा अचानक प्रकट हुई थी। जब इस बात की जानकारी वहाँ के राजा जिनका नाम था घोष, राजा घोष को मालूम चलता है ना, तो इस स्थान पे माता का मंदिर का निर्माण करा देते हैं और उसी समय से इसका जो नाम है धोसरावा गांव रखा जाता है। तो कभी-कभी पूछेगा कि आखिर धोसरावा गांव कैसे पड़ा, तो क्योंकि वहाँ पे जो मंदिर बना है माँ आशापुरी का, उसी के नाम पे धोसरावा गांव, और उसी के बाद लोग वहाँ पे पूजा पाठ पूजा अर्चना करने लगते हैं। राजा घोष तीन भाई थे, एक था घोसरावा नाम था, दूसरा का बड़गांव और एक तेतरावा। तो इन्हीं के नाम पर देखे होंगे अगल बगल का गांव भी बड़गांव वगैरह सुने होंगे आप लोग, तेतरावा गांव सुने होंगे, ये सब सब नालंदा जिला में स्थित गांव हैं। अब देखिए आप लोग अभी तक 1 अप्रैल 2022 का वीडियो नहीं देखे हैं Bihar Current Affairs, तो जरूर जाकर देखिए। और जितना भी बैक लगा हुआ वीडियो है 3 4 5 सभी वीडियो जल्द ही अपलोड कर दिया जाएगा। अगर चैनल पे नए हैं तो जरूर सब्सक्राइब करें और किसी भी तरह का अगर डाउट रहता है तो कमेंट सेक्शन में जरूर अपनी प्रतिक्रिया दें। और एक और सवाल, जब भी सेशन समाप्त होता है तो हम एक सवाल आप लोगों के लिए लेकर आते हैं। उसमें पूछे थे हम पिछले सवाल में कि सात निश्चय टू योजना में निम्नलिखित में से कौन सा कार्यक्रम शामिल नहीं है, तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, तो ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा बाबू। ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा आरक्षित रोजगार महिलाओं का अधिकार, जो कि सात निश्चय टू योजना में शामिल नहीं है। और आज का सवाल है क्वेश्चन ऑफ the day, जिसका आंसर आप लोगों को कमेंट सेक्शन में बताना है। बोल रहा है बिहार आने वाला प्रथम विदेशी यात्री कौन था, इसका आंसर हम उम्मीद करेंगे कि बहुत सारे लोग इसका आंसर कमेंट सेक्शन में जरूर दीजिएगा। किसी भी तरह का अगर आप लोग को समस्या रहता है तो बेहिचक ऑफिशियल नंबर पे संपर्क कर सकते हैं। तो ये था आज का वीडियो, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक देखते रहिए Bihari योद्धा। जय बिहार।